Hello friends and welcome back to my channel. आज जो मैं आपको टिप्स बताऊंगी वो इतने अमेजिंग है कि अगर आप इसे आपके डे टू डे लाइफ में इंक्लूड करेंगे तो आपका काम आसान भी हो जाएगा और आपका वक्त भी बचेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो लाइक कर दीजिएगा और हाँ, अगर आपके पास कोई सजेशन है तो ज़रूर मुझे कमेंट करके भेजिएगा ताकि मैं उसे अपने वीडियो में इंक्लूड कर सकूँ, वो भी आपके नाम के साथ। सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ ताकि आपको आने वाली वीडियो की सारे नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए देर नहीं करते हैं, लेट्स स्टार्ट। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो रिक्वेस्टेड टिप है, अगर आपके वुडन कुछ भी जो स्पैचुला हो या वुडन चॉपिंग बोर्ड हो या वुड की कोई कटोरी हो, कुछ भी हो, बोल वगैरह, अगर उस पर फंगस लग गया है ऑलरेडी तो उसको आप कैसे साफ करें। तो यहाँ मैंने वुडन चॉपिंग बोर्ड लिया है और आपको ले लेना है लेमन। लेमन को आपको अच्छी तरह से पूरा वुडन चॉपिंग बोर्ड पे इस तरह से रब करना है, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ, स्पेशली साइड्स में जहाँ फंगस लगते हैं ज्यादा करके। ये देखिए, तो आपको इस तरह से इसको रब करना है। बारिश के टाइम पे स्पेशली ये इस तरह की प्रॉब्लम होती है, या तो फिर आप धो के इसको प्रॉपरली सुखाते नहीं है तब भी ये प्रॉब्लम होती है फंगस की। तो ये सिर्फ चॉपिंग बोर्ड के लिए नहीं फ्रेंड्स, लकड़ी का आप जो भी यूज करते हैं जैसे चमचा वगैरह, उसके लिए भी ये टिप लागू होती है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से लेमन को अच्छी तरह से घिस लेना है पूरे चॉपिंग बोर्ड्स पे, साइड्स में भी स्पेशली आपको ये करना है। ये देख सकते हैं आप, जैसे कि मैं वीडियो में बता रही हूँ। इसके बाद मैं आपको आ, ऐसी भी टिप दूंगी कि आप कैसे इसको आप स्टोर करें ताकि इसमें फंगस ना लगे, तो क्या आगे आपको करना है, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। इसको लगे रहने देते हैं जब तक ये सूखे ना। तो इसके बाद देखिए ये सूख चुका है। अब ये जो इसका जो रेशे निकले थे लेमन के, वो अच्छी तरह से निकल जा रहे हैं, यानी कि ये सूख चुका है। ये देखिए, आप देख सकते हैं रेशे यहाँ। इस तरह से इसको कर लीजिए। और अब आपको क्या करना है, आपको ले लेना है इस तरह का टिश्यू पेपर। आप टिश्यू पेपर ले ले या आप कोई कपड़ा ले ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ मैंने पानी और विनेगर का ये स्प्रे जो मैंने आपको पहले बताया था कि इसको कैसे प्रिपेयर करना है, वो ले लिया है। और इस तरह से टिश्यू पेपर के ऊपर आप पानी लगा दीजिए, डायरेक्ट बोर्ड पे आप पानी लगा दीजिए इस तरह से ये डस्टिंग स्प्रे, और इसको बाद में आप स्प्रे कर दीजिए। और आपको इसको धोना नहीं है, आपको इसी तरह से स्प्रे करना है और इसको टिश्यू पेपर से आप अच्छी तरह से पोंछ लीजिए, जैसे कि मैं वीडियो में बता रही हूँ।
ये देखिए, इतना करने के बाद आपको क्या करना है ताकि इस पर फिर से फंगस ना लगे, ये अच्छी तरह से क्लीन हो गया है। आप इसको धूप में भी रख सकते हैं फ्रेंड्स, मगर आप धूप में रखने से पहले ये स्टेप ज़रूर करें। कॉटन ले ले, रुई ले ले, उस पर थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ले ले, जो भी ऑयल आप यूज़ करते हैं वो ले ले। और इस तरह से स्पेशली साइड्स में आप पहले लगा दें इस तरह से, क्योंकि साइड्स में ही ज़्यादा फंगस लगता है। और बाद में आप पूरे चॉपिंग बोर्ड पे भी ऑयल लगा दें। ऑयल लगाने से फंगस नहीं आता। जहाँ ऑयल होता है, ऑयल में फैट होता है, तो फैट के ऊपर कभी भी फंगस ग्रो नहीं होता है। तो ये साइंटिफिक रीज़न है फ्रेंड्स, इसलिए आप वुडन की कोई भी स्पैचुला हो या कोई भी बोल या कोई भी कंटेनर हो आपके पास बैम्बू का भी, तो उसके ऊपर ऑयल ज़रूर लगा के रखें ताकि वो प्रिवेंट रहे, फंगस ना आए उसके ऊपर। तो इस तरह से आप रखें, इसको आप धूप में भी रख सकते हैं और इसी तरह से आपको इसको क्लीन करना है और बाद में इसके ऊपर ऑयल अप्लाई करना है। अगर एक्सेस ऑयल है तो आप टिश्यू पेपर से पोंछ लें। कैसी लगी ये टिप ज़रूर मुझे कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप देख लेते हैं। तो जल्दबाजी में किचन में हम काम करते वक्त हम कई बार जल जाते हैं, एक्सीडेंटली भी हम जल जाते हैं। तो समझिए कि यहाँ मैं जल गई हूँ, कभी कुकर लग जाता है, कभी कढ़ाई लग जाती है, तो कभी कुछ। तो इस तरह से आप समझिए कि मैं यहाँ जल गई हूँ, तो आप क्या करें, जले हुए हिस्से पर आप लगा दें शहद। जी हाँ फ्रेंड्स, हनी लगा देना है आपको। जहाँ आप जल गए हैं वहाँ आप हनी लगा दें। हनी लगाने से क्या होता है, एक तो आपको तुरंत ही रिलीफ मिल जाएगा, आराम मिल जाएगा। दूसरी जो फोड़ी होती है, पानी भरता है, वो नहीं होगा। और तीसरा, हनी आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, यानी कि मॉइस्चराइज करता है, तो ज़रूर आप हनी लगाएं। तो अगली बार जब भी आप छोटा मोटा इस तरह से जल जाए किचन में काम करते वक्त, आई होप ऐसा ना हो, बट अगर हो जाए एक्सीडेंटली इस तरह से, तो आप इस तरह से हनी लगाएं। कैसी लगी ये टिप आपको ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो जिसको ये प्रॉब्लम है कि दही जब भी कोई ग्रेवी में डालते हैं, सब्जी में डालते हैं, तो दही फटने की जो प्रॉब्लम होती है, उसका सोल्यूशन लेके आई हूँ। कई लोगों ने मुझे कमेंट किया है, तो मैंने एक छोटे से कटोरी में, बोल में मैंने ले लिया है दही। जितना आपको डालना है उतना ले ले इस तरह से। और जब भी आप डालें दही तो फ्रेश दही डालें, खट्टा दही ना डालें। इस दही में ही आपको जो भी मसाले आपको ऐड करने हैं आपकी ग्रेवी में, वो सारे मसाले आप दही के अंदर ही डाल दें। मैं आपको बताती हूँ आगे क्यों ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो सारे मसाले में डालने के बाद आपको इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दही फटने की जो प्रॉब्लम है, बहुत लोगों ने मुझे कमेंट की है, उसके लिए प्लीज़ कोई टिप बताए। तो आई होप ये देखने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ मेरी टमाटर और प्याज की ग्रेवी बन रही थी। अब मैं इसमें दही ऐड करना चाहती हूँ। तो इस तरह से अच्छी तरह से जब आपकी ग्रेवी कुक हो जाए और आपको लगता है कि आपको अभी इसमें दही ऐड करना है, तो सबसे पहले आपको गैस फ्लेम को लो कर लेना है।
एकदम लो कर लेना है और जो दही हमने बनाया है मसाले मिक्स करके, वो दही को आपको ऐड कर लेना है। दही आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट नहीं फटेगा, गारंटी है मेरी। इसको मिक्स करते जाए, एटलीस्ट एक मिनट तक आप अच्छी तरह से इसको मिक्स करें और दही की कटोरी में जो भी दही था उसमें भी थोड़ा पानी ऐड करके मैं इसमें उसका पानी डाल दूँगी। ये आप देख सकते हैं एकदम क्रीमी हमारी जो ग्रेवी है वो बनी है, बिल्कुल भी दही फटा नहीं है, आपके सामने है, नो टेक्स है यहाँ बिल्कुल भी। ये देखिए अब इसका ऑयल छूटने तक आप इसको पकाएं। कैसी लगी आपको ये वाली टिप जरूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो ये पापड़ को लेकर है फ्रेंड्स। पापड़ लंबे समय तक कैसे फ्रेश रखें ताकि इसमें फंगस ना लगे, स्पेशली बारिश के टाइम पे जब बहुत ज्यादा मॉइस्चर होता है पापड़ खराब हो जाते हैं, तो इसको कैसे बचाएं। सबसे पहले तो आप अच्छा सा कोई डिब्बा ले ले जो एयर टाइट हो, या मैंने नया सा का ये पैर का डब्बा लिया है और इसी में मैं पापड़ स्टोर करती हूँ। और इसके बाद आपको एक चीज और इसमें ऐड करनी है, बहुत ही सिंपल सी चीज है, वो है मेथी दाना। जी हाँ फ्रेंड्स, साबुत मेथी दाना आपको ले लेना है और इस तरह से पापड़ों के बीच में और इस तरह से कंटेनर में आपको डाल देना है। इससे बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं लगेगा, इसमें फंगस नहीं लगेगा। डब्बे को बंद कर दे और डब्बे में से जो भी हवा है ना, एक साइड से लिड उठाए इस तरह से और फिर बंद कर दे। ये मैं हमेशा बताती हूँ आपको, डब्बा बंद करना सिर्फ वही नहीं होता, डब्बे के अंदर से हवा निकालना भी बहुत जरूरी होता है। तो इस तरह से मेथी दाना डालते हैं तो आपके पापड़ फ्रेश रहेंगे। ये वाली जो टिप है फ्रेंड्स, मुझे सुनीता नेहते जी ने दिया है। थैंक यू सुनीता जी, बहुत ही काम की टिप है। कैसी लगी टिप कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप देख लेते हैं, डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। तो यहाँ मैं बात कर रही हूँ हरे प्याज की फ्रेंड्स, यानी कि स्प्रिंग ऑनियंस, जो हम बहुत कम रेसिपीज में यूज करते हैं, एक साथ लाते तो है बट यूज सारी एक साथ नहीं होती। तो इसको स्टोर कैसे करें, इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और वॉशिंग मशीन के अंदर इसको ड्राई कर लिया है। इसकी पूरी वीडियो है मेरे पास, तो वो जरूर देखिए मेरे चैनल पे। और इस तरह से आपको क्या करना है, प्याज को अलग कर लेना है। और ये देखिए इस तरह से जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ आपको, प्याज को ऊपर वाला जो भाग होता है ना, वो आपको काट लेना है, ठीक है। इसको साइड में रख लेते हैं और सारे जो ये लिफी पार्ट्स हैं, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अगर आपको स्टोर करना है ना, एकदम ड्राई होना चाहिए फ्रेंड्स। तो आप इकट्ठा इस तरह से ले लें और आप नाइफ की हेल्प से, या मैं इस तरह से सीजर से काटती हूँ। सीजर से बहुत ही कन्वीनियंटली ये कट जाता है और सारी एक साथ कट जाती है। तो मैं इसको यहाँ इस तरह से काट लूंगी छोटे छोटे टुकड़ों में। ये बहुत कन्वीनियंट हो जाता है। आप पुलाव बना रहे हैं, चाइनीज बना रहे हैं, कुछ बना रहे हैं, ऊपर से सूप बना रहे हैं, ऊपर से आप बस खोल लीजिए डब्बा और इसको बस स्प्रिंकल कर दीजिए, तब आपको चॉपिंग वगैरह करने की जरूरत नहीं है। तो मैं इसी तरह से इसको स्टोर करती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ सीजर की हेल्प से बहुत इजीली कट जाते हैं। तो देखिए कितने फ्रेश है। और प्याज में भी अगर कुछ गंदा हो, कोई भी ऊपर छिलका वगैरह हो तो उसको भी आप निकाल के डिस्कार्ड कर दें, यानी फेंक दें। आप कोई भी अच्छा सा एयरटाइट कंटेनर ले ले जो फ्रीज के लिए बना हो। तो यहाँ मैं टपरवेयर के ये डब्बे यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स, जो स्टोरेज के लिए काम आते हैं। तो यहाँ मैं इस तरह से यहाँ टिश्यू पेपर टिश्यू पेपर भी मोटा वाला ज़रूर यूज़ करिए आप। पतला वाला टिश्यू पेपर बहुत जल्दी गीला हो जाता है, फिर आपकी चीज़ें बिगड़ती हैं। तो जो हमने यहाँ प्याज काटे हैं इस तरह से स्प्रिंग और लीफी वेजिटेबल, तो उसको आपको इस तरह से इसमें रख लेना है। ये देखिए, बिल्कुल भी इसमें मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, बार बार बोल रही हूँ मैं। इसके ऊपर टिश्यू पेपर लगा देंगे और ये जो प्याज है ये भी मैं इसमें रखूंगी इस तरह से, और ऊपर से फिर से ये टिश्यू पेपर को मैं कवर कर दूंगी और इसको बंद करके हम इसको स्टोर कर लेंगे फ्रिज में। फिर जब आपको बनाना है कुछ तो फट से निकालिए और झट से आपकी रेसिपीज में इसे ऐड करिए और बंद करके रख दीजिए। 15 से 20 दिन तक ये बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। टिश्यू पेपर आप चाहे तो बीच में चेंज कर लेंगे। कैसी लगी ये टिप ज़रूर कमेंट करें।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये Amazing Tips? थी कि नहीं ये यूज़फुल, उसके लिए कमेंट करें और इनमें से कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए भी कमेंट करें। आपके सजेशन, फीडबैक्स और कमेंट्स मेरे चैनल पे ऑलवेज welcome है, तो कीप कमेंटिंग। और आगे आप मेरे चैनल पे कैसे वीडियो देखना चाहते हैं उसके लिए भी कमेंट करें। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.